Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
समर संघ we the people हम भारत के लोग में नेगेटिव विचार या नकारात्मक ऊर्जा पैदा नहीं की जाती, ना ही किसी का विरोध किया जाता। दरअसल जो बहुत सारे जो संगठन हैं वो विरोध पर काम करते हैं, जबकि ना तो बुद्ध ने विरोध किया और ना ही बाबा साहब ने किसी का विरोध किया। बाबा साहब ने या बुद्ध ने या कबीर ने या साहू ने या फूले ने, जितने भी महापुरुष हुए हैं उन्होंने अपना काम किया है। और चूंकि समर संघ महापुरुषों की पद चिन्हों पर चलता है, इसलिए किसी का विरोध नहीं करता। फिर भी कई लोग आ जाते हैं, मंच पर आते हैं, जूम की मीटिंग में आते हैं, जो कहीं से ये सीख के आए हैं कि उनको सिर्फ विरोध करना है। और विरोध करने का क्या तरीका निकालते हैं वो, उन्होंने जो सीखा है और सिखाया है वो बम्मण का विरोध करते हैं। बम्मण ने ऐसा किया, बम्मण ने वैसा किया, बम्मण बड़ा तेज है, बम्मन बड़ा चालाक है, बम्मन बड़ा पावरफुल है। मतलब वो उसका विरोध भी क्या करते हैं, उसका प्रचार करते हैं। और यहाँ के जो बाकी जो लोग हैं या बच्चे हैं उनके मन मस्तिष्क में ये बैठाते हैं, बम्मण बड़ा ताकतवर, बम्मन ये, बम्मण ये, बम्मण ऐसा करता है, बम्मण, तो ऐसा लगता है कि चारों तरफ बम्मण ही बम्मण छाया हुआ है और बम्मण बहुत पावरफुल है। तो बच्चे अधिकतर वैसे ही डर जाते हैं, उनके ऊपर मानसिक विकार आ जाता है। ये जितने भी लोग हैं जो संगठनों में सिखा रहे हैं बम्मण के विरोध के बारे में, दरअसल ये कोई सच नहीं बताता आपको। जो बम्मण है वो बहुत कमज़ोर है। वो क्या है? वो याचक है। याचक का मतलब है भिख मंगा, मांगने वाला। मांगने वाले को याचक बोलते हैं, भिखारी को याचक बोलते हैं, याचना करता है उसको याचक बोलते हैं। तो आपने पुरानी कहानियाँ सुनी होंगी, मैंने तो बहुत सारी कहानी धम्मपद में सुनी है, क्योंकि कहानियाँ धम्मपद में ही हैं, पाँच हज़ार के करीब हैं जातक कथाओं में। तो उसमें बार बार आता है एक गरीब बम्मण याचक, या याचकों का गांव, या एक बम्मण याचक, या याचक बम्मण। यानी कि बार बार ये जिक्र आता है कि कोई गरीब है, कोई बम्मण है और कोई याचक है, यानी कि मांग रहा है, भिखारी है। तो वो जो गरीब बम्मण भिखारी है वो कहाँ खड़ा हुआ है, कहाँ खड़े होकर मांग रहा है, किसके दरवाजे पे मांग रहा है, इसको कोई नहीं बताता।
क्योंकि अगर कोई गरीब बम्मण याचक है तो उसमें ये कहीं नहीं लिखा हुआ है कि वो एक अमीर बम्मण के पास आया हुआ है। दरअसल जिसको, जिसके घर के सामने वो खड़ा हुआ है वो समण का घर है, यानी समण समाज के लोगों का, S C S T O B C के लोगों का घर है। तो समण समाज के घर पे एक बम्मण गरीब याचक याचना कर रहा है, एक गरीब बम्मण भिखारी भीख मांग रहा है। ये कहानियां आपने पढ़ी होंगी, एक गरीब ब्राह्मण करके। तो कहीं भी आपने कोई कहानी ऐसी नहीं पढ़ी होगी कि एक गरीब याचक समण, यानी समण की एक भी कहानी नहीं पढ़ी हुई आपने आज तक जिसमें ये लिखा हुआ कि समण कोई गरीब है और याचना कर रहा है। मैंने नहीं पढ़ी आज तक, आपने भी नहीं पढ़ी होगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि याचना करने वाला, भीख मांगने वाला भिखारी सिर्फ बम्मण है और समण उसको हमेशा देने वाला है। समण ने उसको हमेशा दिया है। समण याचक और गरीब नहीं है, वो अमीर है, वो कामगार है, वो काम करता है, कमाता है। तो इसमें ग्लोरीफाई कौन है? जो मांगने वाला है वो वो ज़्यादा ग्लोरीफाई होता है, उसकी चमक ज़्यादा है, या जो देने वाला समण समाज का है उसकी है? क्योंकि समण समाज का जिक्र करते नहीं, कभी आप कहानी में दूसरा सेंटेंस पढ़ते नहीं। वो जो दूसरा सेंटेंस है वो सफ़ेद स्याही पे सफ़ेद कागज़ से लिखा हुआ है कि वो दरवाजे पे जिसके खड़ा हुआ है वो समण है, वो हम लोग हैं, वो S C S T O B C है। इसलिए ब्राह्मण पहले भी याचक था, ब्राह्मण आज भी याचक है और वो याचक ही रहेगा, क्योंकि वो याचना करना उसका शुरू से काम रहा है। और याचक करने वाला कभी ग्लोरीफाई नहीं होता, कभी चमक नहीं होता, उसका कभी जिक्र नहीं आता। मगर यहाँ उल्टा हो रहा है। यहाँ हमारे जो संगठन के लोग हैं उस गरीब याचक को लोगों के दिमाग में भर रहे हैं, उसने ऐसा किया, वैसा किया, वैसा किया, और जो देने वाला अमीर समण है, यानी हम खुद एस सी एस टी लोग हैं, उनका जिक्र नहीं करता वो, क्योंकि वो पढ़ता नहीं, उसको समझ में नहीं आता, उसके दिमाग में निगेटिविटी भरी हुई है, उसके दिमाग में एक शत्रुता भरी हुई है जो उसको चमका रही है और अपने को गिरा रही है। मगर यहाँ वी द पीपल समण संघ में हम बम्मण का जिक्र नहीं करते, हम नाम नहीं लेते किसी का भी, हमें किसी कोई मतलब नहीं है। हम तो बुद्ध की तरह अपना काम करते हैं, हम आलोचना में नहीं पड़ते। हम बाबा साहब Ambedkar की तरह सिर्फ जानकारी रखते हैं, काम अपना करते हैं। जैसे बाबा साहब ने काम अपना किया, संविधान बनाया, भगवान बुद्ध उनका धम्म लिखा, कॉलेज खोले, स्कूल खोले, संगठन बनाए, राजनीति की, ये सारे काम उन्होंने किए। जैसे कबीर दास ने अपना काम किया, अपना कपड़ा बनाते थे, अपना बुनते थे, लोगों से बात करते थे, लोगों को समझाते थे, पढ़ाते थे। वही काम हम करते हैं। हम विरोध का काम नहीं करते। विरोध का काम बड़ा आसान होता है।
बम्मण के खिलाफ भरो, बम्मण के खिलाफ गालियाँ दो, बम्मण ने ऐसा किया, बम्मण ने किया, तो बम्मण की तो तारीफ हो गई, बम्मण तो राजा बन गया, उसे तो तारीफ ही आपने इतनी कर दी कि लोग डर गए, तो उसको मान लिया तो वो राजा बन गया। और आपने क्या किया डरा के, अब बम्मण से लड़ना है तो पैसा दो। तो ये संगठन क्या करते हैं, दिन रात पैसा खींच रहे हैं, दिन रात पैसा खींच रहे हैं। इनको पैसा देना बंद करो भाई। इनकी ये झूठिया कहानी सुना रहे हैं, इनकी कहानी में दम नहीं है, ये आपके दिमाग में शत्रुता भर रहे हैं, ये जहर भर रहे हैं, ये किसी आदमी को ग्लोरीफाई कर रहे हैं। जो आदमी पहले से ही याचक है, जो आदमी पहले से ही भिखारी है, उसको राजा बना दिया इन लोगों ने। विरोध के काम में, विरोध की राजनीति में वही चमकता है जिसका नाम लेते हैं। ये पुराना फार्मूला है, शैतान की अगर बात करोगे तो शैतान ही पावरफुल होगा, और अगर शैतान की बात नहीं करोगे तो शैतान मर जाएगा। तो जिसका नाम लोगे उसी की तो जय जयकार होगी। आप जिसका जिक्र करोगे अपनी महफिल में, महफिल तो उसी की होगी ना। अगर हम चार लोग बैठ के यहाँ तरबूज का जिक्र करें तो आज की महफिल तरबूज के नाम हो गई, और अगर हम यहाँ चार लोग बैठ के आज की महफिल खरबूज की जिक्र करें तो महफिल खरबूज के नाम हो गई। तो आप जिसकी महफिल करना चाहते हैं, जिसको बढ़ाना चाहते हैं, उसका जिक्र करें। तो हमें जिक्र करना चाहिए डॉक्टर Ambedkar की जो वॉल्यूम से उनका, जो बुद्ध की क्रांति है उसका, जो बुद्ध ने समण संघ बनाया उसका, जो बुद्ध ने समण संघ से पहले नियम थे उनका, और जो बुद्ध से पहले हमारा संघ चलता था उसका जिक्र करना चाहिए। क्या नियम थे, कैसे थे। हमें जिक्र करना चाहिए सम्राट ashok का, कितना महान राजा जिसने पूरा महाभारत बना दिया। हमको जिक्र करना चाहिए अपने सुदत्त का, कितना बड़ा व्यापारी जिसने सोने से ज़मीन खरीदी, सोने की गिनी लगा लगा के ज़मीन खरीदी। हमको जिक्र करना चाहिए अपने उन पढ़े लिखे लोगों का जिन्होंने चौरासी हज़ार पत्थर की किताबें लिखी उस समय, कितने पढ़े लिखे लोग थे। हमें जिक्र करना चाहिए उनका कि चौरासी हज़ार पढ़ने वाले कितने लोग थे, लाखों करोड़ों जो हम पढ़ने वाले लोग थे, जो उन पत्थरों की किताबों को पढ़ा करते थे। हमको जिक्र करना चाहिए उन महान कलाकारों का जिन्होंने इंडस्ट्री बनाई, जिन्होंने सोने के जेवर बनाए, जिन्होंने लोहे की तलवारें बनाई, जिन्होंने रथ बनाए, जिन्होंने तीर बनाए, जिन्होंने कमान बनाए और जो विदेशों को बेचा करते थे, व्यापारी थे। हमें जिक्र करना चाहिए उन लोगों का जिन्होंने विश्व गुरु की उपाधि पाई और पूरी दुनिया में विश्व गुरु कहलाए, जिनको बुद्ध बोलते हैं और जो आज भी विश्व गुरु हैं। हमारे पास क्या नहीं है, हमारे पास सम्राट ashok जैसे सम्राट रहे हैं, तो उनकी सेना में हम सेनापति रहे हैं, तो सैनिक हम रहे, सेनापति हम रहे, और कितने ज़बरदस्त सेनापति और सैनिक रहे कि हमने छोटे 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 राज्य जीत के पूरा महाभारत बना दिया। और बाद के लोग कितने निकम्मे रहे कि उस महाभारत को दोबारा से फिर भारत बना दिया। जिक्र हमें उन सब चीज़ों का करना चाहिए।
जो हमारे काम की है, जो हमारी है। समण संघ वही काम करता है। इसलिए जो लोग पॉजिटिव सोचते हैं, जो लोग अपने बारे में सोचते हैं, अपने महापुरुषों की बात करते हैं, और जो बम्मण की बात नहीं करते और ना ही किसी निगेटिव बात करते, ना ही किसी में शत्रुता घोलते हैं, उन लोगों का यहाँ कोई जिक्र नहीं है, यहाँ कोई काम नहीं है, वो लोग यहाँ ना आएँ, क्योंकि उससे फ़ायदा ना हो के नुकसान होता है। सत्तर सालों में आपने देखा होगा कि जितने भी संगठनों ने बम्मड़ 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 करके चिल्लाए, उनके टुकड़े होते होते चले गए। मतलब वो गालियाँ बकते रहे दूसरे को और उनके खुद के टुकड़े हो गए। तो उनको समझ में आना चाहिए कि उनकी जो फिलॉसफी है, उनकी जो थ्योरी है विरोध करने की, वो उनके संगठन में भी विरोध पैदा हो गया और वहाँ भी लोगों ने विरोध करते करते उनके संगठन तोड़ दिए। अगर वो एकजुटता रखते और महापुरुषों की बात करते रहते और बम्मड़ की बात नहीं करते तो वो इकट्ठे रहते और अब तक तो राजा बन चुके होते। इसलिए आइए अपनी बात कीजिए, अपने महापुरुषों की बात कीजिए, विरोधियों की बातों में या विरोध की बातों में समय मत खराब कीजिए। हमारे महापुरुषों ने भी विरोध की बात में कभी समय खर्च नहीं किया, उनसे सीखिए। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam शरणं गच्छामि।
Dhammam sharanam gacchami.
Sangham शरणं गच्छामि।
Sangham sharanam gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi buddhaṃ sharanam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ sharanam gacchami.
Dutiyampi sanghaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi sangham sharanam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi buddhaṃ sharanam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi dhammaṃ sharanam gacchami.
Tatiyampi sanghaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi sangham sharanam gacchami.
साधु साधु।